बहुत सारे लोग सोचते हैं कि YouTube हमको एक जमने जो पैसा जो पे कर रहा है वो व्योस का ही पैसा पे कर रहा है बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरे चैनल पर 3000 या 4000 व्योस आ जाता है तो YouTube मुझे यह $1 पे करता है मतलब 3-4000 व्योस का YouTube हमको $1 ही पे कर रहा है तो हमारी चैनल पर views का ही पैसा YouTube हमको पे कर रहा है दोस्तों एक क्या सच है एक चल में जो YouTube हमको जो पैसा देता है यह views का पैसा देता है या videos के अंदर जो advertisement आता है उनका पैसा देता है आप जब videos upload करते हो तो videos upload करने के बाद वहाँ पर instant तो add तो नहीं आएगा सबसे पहले वहाँ पर views ही आना पड़ेगा जब views आएगा तो views के अंदर मतलब एक views क्लिक हो जाने के बाद जब videos को लोग watch करेंगे तो उसे time के दोरन वहाँ पर advertisement YouTube videos के अंदर show करना चालू कर देगा और जो add आएगा उसे videos के उसे particular video के अंदर तो उस add का पैसा YouTube 55% YouTube हमको pay करता है और 45% YouTube खुद रखे देता है तो YouTube ऐसा ही करता है तो ऐसा करता है तो लोग ऐसा क्यों कहते हैं कि मुझे 4000 views आ जाता है तो मुझे YouTube एक डॉलर या दो डॉलर पै करता है दोस्तों उन लोग भी सही कह रहे है क्योंकि सबसे पहले views ही आता है views आने के बाद ही वहाँ पर add सोग गया जाता है इसलिए हम मान सकते हैं कि YouTube एक्चल में views का ही पैसा दे रहा है और वहाँ पर जो add आ रहा है उनका भी पैसा दे रहा है तो हम दोनों का ही समझ सकते हैं किसी एक को हम right नहीं कह सकते हैं किसी एक को हम गलत नहीं कह सकते हैं हम दोनों को ही सही कह सकते हैं कि YouTube हमको views का ही पैसा दे रहा है और YouTube हमको advertisement का ही पैसा दे रहा है हाँ आप एक काम करेंगे तो आप यहाँ पर गलत भी साबीत कर सकते हो सबसे पहले आपको जिस particular वीडियो के अंदर आपका ज़्यादा भीऊस आरे आप उन वीडियो के अंदर आपको सबसे पहले monetization को आप करना पड़ेगा आप सबसे पहले आप कर दीजिए आप हो जाने के बाद आप एक दिन तक वोड कीजिए वहाँ पर व्यूस आता है तो वहाँ पर आपको advertisement भी सो करेगा ऐसा है दोस्तों ऐसा नहीं है आप monetization आप कर देने के बाद आपके उसे particular वीडियो के अंदर व्यूस तो आ जाएगा आप earning नहीं कर सकते हैं इस दोरान आप कह सकते हो कि YouTube व्यूस का पैसा हमको नहीं देता advertisement का पैसा देता है बट व्यूस नहीं आएगा तो आप monetization on करने के बाद भी आपको पैसा नहीं मिला कि व्यूस सबसे पहले व्यूस ही आता है व्यूस आने के बाद ही advertisement वहाँ पर वीडियोस के अंदर शोग किया जाता है तो हम दोनों कहीं समझ सकते हैं कि व्यूस आएगा तो एड आएगा तो एड आने के बाद हमारा जो earning है वो स्टार्ट हो जाएगा